हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Engineers Wallah चैनल पे और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद इमरान। तो आज हम लोग ये डिस्कस करने वाले हैं SSC JE 2023 में कौन-कौन सी vacancies होने वाली हैं। यदि आप उस एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हो तो आपको क्या करना होगा कि आप उस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर पाएं। तो आज के सेशन का जो हमारा मेन एजेंडा है वो ये है कि हम सबसे पहले आपको ये बताने वाले हैं कि SSC JE 2023 में vacancies कौन-कौन सी होने वाली हैं और उस एग्जामिनेशन का क्या पैटर्न होता है। यदि आप उस एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हो तो आपको क्या करना है कि आप उस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर पाएं। तो सबसे पहले <clears throat> सबसे पहले हम लोग यहां पे देखते हैं कि SSC JE 2023 में कौन-कौन सी vacancies हो सकती हैं। जैसे बच्चों आप सभी लोग जानते हैं SSC JE का ऑफिशियल वेबसाइट पे एग्जामिनेशन कैलेंडर आउट हो चुका है। तो उस एग्जामिनेशन कैलेंडर के अंदर अभी तक ये कोई इंफॉर्मेशन नहीं आई है कि 2023 में कौन-कौन से डिपार्टमेंट होने वाले हैं और कौन-कौन सी डिपार्टमेंट के अंदर कितनी नंबर ऑफ सीट आने वाली हैं। यदि मैं लास्ट ईयर की बात करूं 2022 की या 2021 की, तो उसके बेसिस पे मैंने कुछ डिपार्टमेंट यहां पे लिखे हैं कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट ऐसे हैं जिन डिपार्टमेंट के अंदर आप SSC JE examination के थ्रू जा सकते हैं। जैसे पहला डिपार्टमेंट आपके पास है डिफेंस। देखो डिफेंस बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है। यदि कोई भी बच्चा SSC JE के थ्रू डिफेंस फील्ड में जाना चाहता है तो वो इस डिपार्टमेंट के अंदर भी अप्लाई कर सकता है। दूसरा है आपका सेंट्रल वाटर कमीशन और तीसरा आपका सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट और चौथा डिपार्टमेंट आपके पास है नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और पांचवा जो डिपार्टमेंट है वो है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो ये कुछ डिपार्टमेंट्स मैंने आपको यहां पे लिखे हैं। अब ये डिपार्टमेंट के according number of seat, number of vacancies कितनी होंगी वो हर साल एवरी ईयर चेंज होता रहता है। इसमें कोई ऐसा फिक्स नहीं है कि डिफेंस फील्ड में इतनी सीट है ऐसा ही होगा। हर बार हर साल एग्जामिनेशन का जब नोटिफिकेशन आता है तो ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको यह दिख जाएगा कि किस डिपार्टमेंट के अंदर कितनी सीट हैं और किस ब्रांच के लिए कितनी सीट हैं। जैसे आप सभी लोग जानते हो SSC JE का जो एग्जामिनेशन है वो मेनली तीन ब्रांच के इंजीनियर दे सकते हैं। पहली ब्रांच आपकी Civil Engineer है और दूसरा Electrical Engineer और तीसरा जो है वो है Mechanical Engineer. तो सिविल, मैकेनिकल और Electrical Engineering डिपार्टमेंट वाइज किस डिपार्टमेंट के अंदर कितनी vacancies हैं सब आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे दिख जाएगा जब नोटिफिकेशन आएगा SSC JE examination का। लेकिन अभी तक SSC JE examination का कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, बट डेट एग्जामिनेशन की डिक्लेयर हो चुकी है कि किस डेट को SSC JE अपना एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने वाला है।
लेकिन SSC JE का जो बच्चा प्रिपरेशन कर रहा है तो वो बच्चा आरआरबी JE को भी टारगेट कर सकता है या यूपीपीसीएल JE को भी वो टारगेट कर सकता है। बहुत सारे स्टेट लेवल पे भी डिफरेंट टाइम पे एग्जामिनेशन फॉर्म निकलते रहते हैं। जैसे जैसे आपके एग्जामिनेशन फॉर्म निकलते रहेंगे हम आपको इसी चैनल पे अपडेट करते रहेंगे, क्योंकि बच्चों हर स्टेट के लिए JE का या AE का number of seat, number of vacancies different different time पे आती रहती हैं। बट यदि आप SSC JE की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप स्टेट लेवल के जो भी AE और JE लेवल के एग्जामिनेशन होंगे उन एग्जामिनेशन को बहुत अच्छे से क्वालिफाई कर पाओगे। यहां पे एक डिपार्टमेंट और है, वो मैंने मेंशन नहीं किया, पीडब्ल्यूडी। तो सिविल इंजीनियर के लिए सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटीज होती है पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट में जाना। इस डिपार्टमेंट के अंदर आप बहुत अच्छी, आपकी करियर की बहुत अच्छी ग्रोथ होती है, आप बहुत अच्छा आगे भी जा सकते हैं पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट के अंदर। मोस्टली Civil Engineering स्टूडेंट हमेशा प्रिफर करते हैं पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट में जाने के लिए। तो SSC je 2023 में कितनी vacancies होंगी, क्या होगा, ये सारी बातें हम लेके आपके लिए बाद में भी आएंगे। बट अभी इतना मैं बता देता हूं, ये डिपार्टमेंट हैं जिन डिपार्टमेंट के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद SSC JE एग्जामिनेशन का जो पैटर्न है वो किस टाइप का पैटर्न होता है। यदि आप टारगेट कर रहे हो SSC JE एग्जामिनेशन तो बच्चे आपको डेफिनेटली ये क्लियर होना बहुत जरूरी है कि SSC JE एग्जामिनेशन का पेपर पैटर्न कैसा होता है, इसका एग्जाम का पैटर्न कैसा है। तो SSC JE अपने एग्जाम को टू फेज में कंडक्ट कराती है। हम SSC JE के एग्जामिनेशन को टू टायर एग्जामिनेशन भी बोलते हैं, first tier and second tier. First tier जो आपका एग्जामिनेशन है वो कंप्लीटली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है। फर्स्ट टायर एग्जामिनेशन में आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को फेस करेंगे, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन। और जो सेकंड टायर होगा उस सेकंड टायर में आप लोग फेस करोगे कन्वेंशनल पेपर को, मतलब जिसमें आपको एग्जामिनेशन को लिखना है, थ्योरेटिकल पार्ट है। यहां पे कन्वेंशनल पेपर में यानी कि टायर टू में आपको क्वेश्चनों को एक्सप्लेन करना होता है, थ्योरेटिकली लिखना होता है। और फर्स्ट टायर में आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को भी इस पार्ट के भी आपके थ्री सेक्शन होते हैं। फर्स्ट सेक्शन आपका टेक्निकल सेक्शन होता है, जिस सेक्शन के अंदर आपके टेक्निकल क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब टेक्निकल कौन से, आप जिस ब्रांच को बिलोंग करते हैं, यदि आप सिविल इंजीनियर हैं तो आपको यहां पे Civil Engineering के क्वेश्चन दिए जाएंगे, यदि आप मैकेनिकल हो तो मैकेनिकल के क्वेश्चंस आएंगे, यदि आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हो तो आपको इलेक्ट्रिकल ब्रांच के क्वेश्चंस आएंगे। लेकिन यहां पे वो क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपके पास टेक्निकल वाले क्वेश्चन है वो हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं।
और यहाँ पे जो सेकंड जो पार्ट आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के जो दो पार्ट और हैं, यहाँ पे 50 क्वेश्चंस आपके एप्टीट्यूड रीजनिंग टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और 50 क्वेश्चंस आपके पास जनरल अवेयरनेस के आते हैं, जिसमें आपके पास करंट अफेयर्स भी आ जाता है और जो जनरल साइंस में जैसे आपका ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी और जनरल साइंस या करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस इसके अंदर पूछे जाते हैं। सबसे ज्यादा जो वेटेज है आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर वो आपका 100 क्वेश्चन टेक्निकल पार्ट का है और ईच क्वेश्चंस आपका एक नंबर का होता है और कुल मिला के आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं, 100 क्वेश्चन टेक्निकल होंगे और 50 क्वेश्चन आपके जनरल एप्टीट्यूड से पूछे जाते हैं, जिसमें एप्टीट्यूड और रीजनिंग टाइप के क्वेश्चंस आपके पास आते हैं और 50 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस से होते हैं। तो कुल मिला के आपको फर्स्ट टायर का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का जो पेपर है वो 200 मार्क्स का पेपर होता है। स्टूडेंट्स को यहां पे ये टारगेट करना चाहिए कि इसमें से ये जो 100 मार्क्स का आपका टेक्निकल पार्ट है इसमें नियरली आपके 90 मार्क्स आने चाहिए। अब बच्चा यहां पे आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपके यहां पे 90 मार्क्स कैसे आएंगे उसके लिए Engineers Wallah टीम आपके साथ है। हम आपकी प्रिपरेशन कराएंगे और आपको बताएंगे कि आपको यहां पे 90 मार्क्स किस तरीके से स्कोर करने हैं। उसके बाद जो जनरल साइंस और जनरल अवेयरनेस और या और करंट अफेयर्स वाला जो पार्ट है जिसमें 50 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे और 50 मार्क्स एप्टीट्यूड वाले आएंगे। जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चन है, ये इजी हैं। आप यहां पे यदि आपने वो चीजें पढ़ी हैं तो आप डेफिनेटली उस क्वेश्चंस का आंसर लगा पाएंगे, क्योंकि यहां पे आपको ज्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, क्योंकि ये पार्ट आपका करंट अफेयर्स वाला पार्ट है। तो यहां पे बच्चा स्कोर करता है 45 मार्क्स के करीब। फिर उसके बाद एप्टीट्यूड, एप्टीट्यूड यहां पे बहुत इजी वाला एप्टीट्यूड होता है, ज्यादा टफ यहां पे क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। उसके बाद जो सेकंड टायर का एग्जामिनेशन है वो कंप्लीटली आपका कन्वेंशनल एग्जामिनेशन होता है और इस एग्जामिनेशन के अंदर आपका जिस ब्रांच को आप बिलोंग करते हैं, चाहे वो Mechanical Engineer हो या Civil Engineer हो या Electrical Engineer हो, सारे क्वेश्चन आपके कन्वेंशनली यहां से पूछे जाते हैं। जो बच्चा फर्स्ट टायर के एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर लेता है उसके बाद सेकंड टायर के एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन भी हम लोग ही कराते हैं कि आपको यह सिखाया जाएगा कि आपको उस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए लिखने की प्रैक्टिस कैसे करनी है। क्योंकि बच्चों यह समझना बहुत जरूरी है, जैसे अभी SSC JE का फर्स्ट फेज का रिजल्ट आ चुका है, तो हम लोगों ने जो बच्चे मेंस के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं यानी कि सेकंड टायर एग्जामिनेशन के, उनके लिए स्पेशली हम लोग प्लान कर चुके हैं और हमारे Engineers Wallah चैनल पे उनके लिए बच्चों के लिए एक बहुत स्पेशल कोर्स आ चुका है।
तो बच्चों ये रहा एक एग्जामिनेशन का पैटर्न के SSC JE के एग्जामिनेशन का पैटर्न कैसे होता है। लेकिन अब पैटर्न के बाद यदि हम बात करें कि SSC JE के एग्जामिनेशन को अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो how to target, आपको किस तरीके से उस एग्जामिनेशन को टारगेट करना है। देखो बच्चों, हर बच्चे का अपने पढ़ने का एक तरीका होता है। बहुत सारी आप वीडियोस को सुन के, बहुत सारी प्रिपरेशन की हर टीचर्स आपको अपनी स्ट्रेटेजी बताते चलते हैं कि आपको ये करना है, ये करना है, बहुत सारी चीजें होती हैं। लेकिन मैं हमेशा बच्चों को ये बोलता हूं कि यदि आप किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको पढ़ाई हमेशा उस टाइम पे करनी चाहिए जो आपके अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट और सुटेबल टाइम है, जिस टाइम पे आप अपना हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं। और उस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए कुछ बेसिक टिप्स होती हैं और स्ट्रेटेजी होती है। वो क्या होती है, यदि आप उस एग्जामिनेशन को निकालना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको प्लानिंग करनी होगी कि मैं जिस एग्जामिनेशन को निकालना चाहता हूं कि उसका सिलेबस क्या है। आप पहले सिलेबस डाउनलोड करो और जो आप पढ़ाई करते हैं, जो आप टेक्निकल पार्ट या जनरल अवेयरनेस या जो रीजनिंग आप लोग पढ़ते हैं, उसको पढ़ने के बाद अपना जो जो सिलेबस कंप्लीट हुआ है उसको लिखते चले जाएं। और जो सिलेबस आपका कंप्लीट होता चला जा रहा है, आपको टाइम टू टाइम एक ऐसी साइक्लिक रिवीजन बनाना है कि आपको किसी भी टॉपिक के साथ या किसी भी चैप्टर के साथ कनेक्शन ब्रेक नहीं होना है। मैंने एक वर्ड बोला साइक्लिक रिवीजन। देखो ये करना सभी बच्चों के लिए कंपलसरी है। यदि आप साइक्लिक रिवीजन नहीं करोगे तो डेफिनेटली आपने जो चीजें पढ़ी होंगी एक टाइम के बाद आप भूल जाओगे। और यह ह्यूमन साइकोलॉजी है, ऐसा बोला जाता है यदि आप किसी भी चीज को तीन बार यदि आप कॉपी में लिख के देख लें तो डेफिनेटली वो चीज आपको याद हो जाती है। तो यदि बच्चों को अगर यह प्रॉब्लम है कि मैं चीजें याद नहीं रख पा रहा हूं, तो आप प्लीज उसको पढ़ने के बाद, क्लास से जाने के बाद आप नोट्स बनाएं और नोट्स बनाने के साथ साथ उसको अपनी हैंड रिटन में एटलीस्ट थ्री टाइम उसको लिखने के बाद प्रैक्टिस जरूर करें। यदि आप लिखने के बाद प्रैक्टिस कर लेंगे तो ये डेफिनेटली है, ये वो चीजें आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगी। तो सबसे पहले ये रहा कि सबसे पहले आपको देखना है कि आपका सिलेबस क्या है। सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाई करनी है। पढ़ाई के साथ साथ आपको साथ साथ साइक्लिक रिवीजन करना है और उसके बाद आपको नोट्स बनाने हैं। अब बच्चा नोट्स कैसे बनाता है वो बहुत जरूरी है। मैं हमेशा क्लास के अंदर भी ये बताता हूं कि नोट्स जब आप बनाएं तो नोट्स बनाते टाइम आपको 80 बाई 20 का रूल खेलना चाहिए। अब तुम सोच रहे होंगे सर 80 बाई 20 का रूल क्या है। जैसे मान लो बच्चों ये आपके पास एक कॉपी का पेज है और मैं इस पेज पे लिखना चाहता हूं, तो मैंने क्या किया, मैंने इस पेज को नियरली टू पार्ट में यहां पे मैंने इसको ब्रेक कर लिया। पहला पार्ट करीबन करीबन आपको नजर आ रहा होगा, यहां पे 80% आप कुछ भी लिख सकते हैं और ये 20% वाला जो पोर्शन है इस पोर्शन को आप खाली छोड़ेंगे।
अब तुम सोच रहे हो सर ये 20% आपने खाली क्यों छुड़वाया? ये 20% मैंने इसलिए छोड़ दिया, यदि जब आप क्लास में पढ़ने के बाद अपने नोट्स बनाते हैं तो नोट्स बनाते टाइम कॉपी का 80% यानी कि इस पेज का 80% आप यूज करो। लेकिन उस पेज पे क्या लिखा है, उस पेज का कंप्लीट कंक्लूजन क्या है, यदि आप इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी ओल्ड ईयर के क्वेश्चंस लगाते हैं तो उस क्वेश्चंस के अंदर ऐसा कौन सा नया कंसेप्ट आया जो आपको नहीं समझ में आया था। यानी कि यदि आपको ऐसा लगता है कि मैंने इस टॉपिक में कुछ न्यू पॉइंट सीखे हैं, कोई नई बात मैंने सीखी है, कुछ नया कंसेप्ट मैंने सीखा है, तो वो पेज के जो बचा हुआ 20% है उसमें नोट बना के लिख दिया जाए। इससे आपकी यह हेल्प होगी जब आप एग्जामिनेशन के लिए आने वाले होंगे, जब आप रिवीजन करोगे तो आपको कॉपी का ये 80% पार्ट नहीं पढ़ना पड़ेगा, आपको केवल और केवल 20% पढ़ना होगा। तो आप सोचो आपका कितना टाइम सेव होने वाला है। तो नोट्स बनाना और नोट्स को किस तरीके से बनाना यह बहुत ज्यादा कंपलसरी है। और मैं हमेशा बच्चों से कहता हूं, आप जितनी बेस्ट क्वालिटी में नोट्स बनाओगे, मैं बता रहा हूं आपका पढ़ने का उतनी बार अच्छे से मन करेगा। तो हमेशा नोट्स बनाते टाइम कलरफुल पेन का भी यूज किया करो, डायग्राम को बहुत अच्छे से बनाया करो, ये हैबिट अभी से बना लो, क्योंकि एग्जामिनेशन में जब आप कन्वेंशनल पेपर देने जाओगे तो वहां आपको प्रैक्टिस ज्यादा करने की नीड नहीं पड़ने वाली है। अब दूसरी बात यह है कि जब आप किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं तो आपको अच्छी बुक की भी नीड होती है कि मैं SSC JE के लिए किस बुक्स की हेल्प लूं, क्योंकि आप पीवाईक्यू क्वेश्चन तो लगाते ही हैं और टीचर्स जो आपको पढ़ाते हैं वो भी आपको अपने नोट्स देते ही हैं, पर फिर भी आपको किसी एक्सटर्नल बुक्स की हेल्प की नीड होती है। तो क्लास में जो भी आपको टीचर्स पढ़ाते चले जाएंगे वो अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको बताते चले जाएंगे कि सर मैं इस ब्रांच का हूं, मैंने ये सब्जेक्ट पढ़ाता हूं, तो इस सब्जेक्ट के लिए यदि आप कोई एक्सटर्नल बुक का यूज करना चाहते हैं तो आप इस बुक को फॉलो कर सकते हैं। जैसे जैसे आपकी क्लास चलती चली जाएगी Engineers Wallah चैनल पे, तो आपको पर्टिकुलर सब्जेक्ट का टीचर आपको बुक्स के बारे में भी बताता चला जाएगा, क्योंकि बुक्स की हेल्प लेना भी आप सबके लिए बहुत ज्यादा कंपलसरी हो जाता है। लेकिन क्लास नोट्स पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप बुक्स की हेल्प लेने तब जाएं जब आप क्लास नोट्स पढ़ लें, क्योंकि क्लास के नोट्स पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि उस टीचर ने आपको वो सारी चीजें सिखाई हैं अपनी एक्सपीरियंस से जो उसने करीबन 10 साल से अपना ग्रंथ इकट्ठे किए होंगे। क्योंकि जो टीचर्स आपके पास यहां पे आया है उसको डेफिनेटली बहुत साल का एक्सपीरियंस है, उसने अपनी एक्सपीरियंस के साथ बहुत सारी चीजें ऐसी बनाई होंगी, ऐसे शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे जो डेफिनेटली आपकी हेल्प करेगा और आपको बूस्ट करेगा उस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए। तो हमेशा उन लोगों से सीखना चाहिए जो एक्सपीरियंस लोग होते हैं। तो एक्सपीरियंस लोग ही आपको बता पाएंगे कि SSC JE के एग्जामिनेशन को आपको किस तरीके से टारगेट करना है।
आई होप जितनी भी बातें मैंने आपको बताई हैं ये बातें आपको समझ में आ चुकी होंगी कि SSC JE एग्जामिनेशन को टारगेट करने के लिए मुझे क्या करना है। जैसे वॉल्ट डिज्नी ने एक बड़ा जबरदस्त, एक बड़ी अच्छी बात बोली है, the way to get started is to quit talking and begin doing. यदि आप कोई भी काम करना चाहते हैं, कोई भी चीज अगर आप करना चाहते हैं, कुछ लोग कहते हैं ना हम ये कर देंगे वो कर लेंगे, बहुत सारी बातें करते हैं। प्लीज बातें करना बंद करो और जिस एग्जामिनेशन को आप क्वालिफाई करना चाहते हैं या जो आपका टारगेट है, जो आप बनना चाहते हैं, उसके लिए आज से ही काम करना स्टार्ट कर दो। बातों से कुछ नहीं होने वाला है कि मैं ये करूंगा वो करूंगा, बातें बहुत लंबी लंबी होती हैं। बातें करना बंद करो और जिस एग्जामिनेशन को आप क्वालिफाई करना चाहते हैं उस एग्जामिनेशन के लिए आज से ही लग जाओ, क्योंकि प्रिपरेशन जब आप करना स्टार्ट कर देंगे तो समझ लो वहीं से आपका दिन शुरू हो जाएगा। और हमेशा एक चीज की याद रखनी है, प्रिपरेशन करते टाइम कॉन्टिन्यूटी मेंटेन रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि आज आप तीन घंटे पढ़े, चार घंटे पढ़े और कल आपने ब्रेक ले लिया। कॉन्टिन्यूटी इसको नहीं कहते हैं, कंसिस्टेंसी उसको बोला जाता है जो बच्चा रोज पढ़ाई करता है, चाहे वो वन या टू आवर ही पढ़ता हो, लेकिन पढ़ाई रोज करनी है, स्टडी रोज करनी है, उसके बीच में ब्रेक नहीं आना है। बच्चों आपको कंप्लीटली ये बात समझ में आ गई होगी कि SSC JE एग्जामिनेशन के अंदर कौन-कौन सी vacancies हैं और आप उस एग्जामिनेशन का पैटर्न्स क्या है और उस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कैसे करना है। तो बच्चों आज की सेशंस को मैं यहीं फिनिश करूंगा और आपसे नेक्स्ट सेशन में फिर आपसे मुलाकात करेंगे और कभी हम फिर लोग एक सेशन पे जरूर चर्चा करेंगे कि SSC JE एग्जामिनेशन के लिए आपको कौन सी बुक्स को रिफर करना चाहिए। तो बच्चों थैंक यू सो मच।